हेलो नमस्कार। कल था इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का मुकाबला, जिसमें कि हमारी टीम इंडिया बुरी तरह से हार गई। बताइए, एक विकेट नहीं ले पाई हमारी टीम इंडिया, और जबकि बांग्लादेश को 50 रन चाहिए थे, 9 विकेट गिर चुके थे। इसके बावजूद बांग्लादेश जो है वो मैच जीत जाती है और हमारी टीम इंडिया, इतनी स्ट्रांग टीम इंडिया, एक विकेट लेने के लिए तरस जाती है। अब इस हार के बाद से कोने कोने में Match Fixing की बातें होने लग गई हैं। Match Fixing हमारी इंडिया में बैन है। अब क्रिकेट में Match Fixing क्या होती है, कैसे होती है और इसके आफ्टर इफेक्ट्स कैसे कैसे होते हैं। कई सारे प्लेयर्स के तो करियर ही खत्म हो गए। आईपीएल कहिए, इंटरनेशनल क्रिकेट कहिए, वहां पर ये जो फिक्सिंग या फिर ऐसी जो बातें हैं ना, इसे अनएथिकल कहा जाता है। अब ये अनएथिकल चीजें Bigg Boss में कैसे पब्लिक के सामने जबरदस्त तरीके से ओपनली Bigg Boss इस्तेमाल कर रहा है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। एक तरफ हम देखते हैं कि Bigg Boss सुंबुल के पप्पा का कॉल दिखाता है सारे कंटेस्टेंट को, और Bigg Boss बोलता है कि Bigg Boss एक ट्रस्ट, एक ट्रांसपेरेंसी बरकरार रखना चाहता है। At the same time Salman Khan बोलते हैं कि शो में कोई स्क्रिप्ट वगैरह कुछ नहीं है। वहीं दूसरी तरफ इसी Bigg Boss से जुड़ा हुआ एक इंसान शेखर सुमन, जो कि संडे का सेगमेंट होस्ट करता है, वो बार-बार ट्वीट करता रहता है कि Bigg Boss is a well scripted and edited show. And यही नहीं, यहां पर हर संभव तरीके से इसने शेखर सुमन ने डे वन से, जब से वो आते हैं अपना सेगमेंट करने, तब से उन्होंने खाम खा में अंकित को, Priyanka को और अर्चना को चने के झाड़ पर चढ़ाया, स्पेशली अंकित को, जबकि अंकित कुछ नहीं करता था, सिर्फ सोता रहता था। खुद शेखर सुमन ने कहा था कि यार अंकित के ऊपर 2 करोड़ का इनाम है और ये लापता है, मिसिंग है, लेकिन यही शेखर सुमन अंकित को चने के झाड़ पर चढ़ाते रहे कि जब अंकित फटेगा तो जबरदस्त फटेगा, Ankit I feel you bro, तुम्हारे वन लाइनर्स बहुत अच्छे हैं, ये है वो है। जबकि इस शो में अंकित से कई गुना ज्यादा कंट्रीब्यूशन देने वाले shiv Thakare को ये शेखर सुमन सिरे से इग्नोर करते रहे। तो कैसे ये जो Bigg Boss का मैच है ना, ये भी पहली बॉल फेंके जाने से पहले ही फिक्स हो चुका था, इसको समझने की कोशिश करते हैं। कैसे यहां पर शेखर सुमन एक अलग ही स्क्रिप्ट थोप रहे हैं पब्लिक के ऊपर। जिस तरीके से शेखर सुमन ने आते से ही पहले अंकित को, अर्चना, Priyanka को जबरदस्त स्ट्रॉन्ग प्लेयर, स्ट्रॉन्ग प्लेयर बोलना शुरू कर दिया। अब क्या है ना भाई साहब कि एक झूठ को आप 100 बार बोलोगे ना तो वो झूठ भी लोगों को सच लगने लगेगा। उसी तरीके से अंकित जैसा कुंभकर्ण जो कि शो में कुछ नहीं कर रहा था, वो अंकित भी लोगों को एंटरटेनर ऑफ द वीक लगने लगा है। और कैसे पीआर टीम कहिए या पैसे के बूते अंकित को एंटरटेनर ऑफ द वीक बोल दिया गया है। किस बात के ऊपर? सिर्फ एक दो वन लाइनर्स के ऊपर। तो कैसे वीक नंबर 1 से शेखर सुमन ने एक नैरेटिव फैलाना शुरू करा जिसके तहत Priyanka, अर्चना और अंकित ही है शो में, बाकी तो कोई है नहीं। और shiv Thakare जो कि कतई गलत नहीं है, उसके बावजूद सलमान खान भी पीछे पड़ गए। वो अर्चना वाला मैटर था, वहां पर भी शिव को सही होने के बावजूद गलत डिक्लेयर कर दिया। यहां पर रोटी वाले मुद्दे में अर्चना से एक बार भी नहीं पूछा, अर्चना अगर ये बासी रोटी का जो तुम कह रही थी शिव से कि तू मर गया क्या, तुम खा लेती तो तुम मर जाती क्या? तो कैसे वहां पर सलमान खान एंड कल रात के एपिसोड में शेखर सुमन जो कि MC Stan के गेटअप में आए थे और उस लुक में वो कह रहे थे कि शिव 99% गलत है, 1% सही है। भाई कौन सा बिग बॉस देख रहे हो शेखर सुमन? आ, शेखर सुमन तो मेकर्स की शीतल की स्क्रिप्ट वाला बिग बॉस देख रहे हैं और दुनिया को दिखा रहे हैं। shiv Thakare को भी अच्छे से पता है कि वो गलत नहीं है, वो 110% सही जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद बार बार शेखर सुमन या सलमान खान कैसे उसे डिमोटिवेट कर रहे हैं सो that उसका कॉन्फिडेंस टूट जाए और ऐसे नल्ले लोग जो कि शो में बिल्कुल भी कंट्रीब्यूशन नहीं दे रहे हैं उन्हें एंटरटेनर ऑफ द वीक का खिताब दे दिया जाए या टीआरपी किंग या टीआरपी क्वीन या फिर बॉस ऑफ द वीक का टैग मिल जाए। अब ये सारी चीजें अगर आप देखेंगे, पीछे पलट करके सारे डॉट्स कनेक्ट करेंगे तो आप इजीली समझ जाएंगे कि कैसे ये जो बिग बॉस का मैच है ना, ये बॉल फेंके जाने से पहले ही फिक्स हो चुका था। नतीजा पहले से ही जब फिक्स है तो फिर मैच खेलने में मजा नहीं आता है। हाँ, अगर आपको ऐसा ही करना है तो फिर आप बोल दिया करो कि भैया ये एक जो रियलिटी शो है ना, ये सिर्फ नाम का रियलिटी शो है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यहाँ पर बाहर से चीज़ें इंपोज या फिर थोपी जाती हैं। जैसे कि बिग बॉस ने कल जग्गा को बोल दिया कि अंकित तुम्हारा कॉम्पिटिटर है, मतलब एक तरफ ये डिस्क्लेमर देते हैं कि कंटेस्टेंट जो भी करते हैं वो स्वेच्छा से करते हैं, लेकिन सलमान खान कहिए, बाहर के कॉलर कहिए या फिर खुद बिग बॉस कैसे चीज़ें थोप रहे हैं। कंटेस्टेंट अपनी मर्जी से मतलब वो कर ही नहीं सकते जो वो करना चाहते हैं। कंटेस्टेंट अब दूसरे तरीके से सोचना समझना शुरू कर देंगे। जैसे कि हम Shalin Bhanot को देख रहे हैं, वो तो बाहर से जो फीडबैक आता है उसी अकॉर्डिंग अपना गेम प्लान करने लगता है। कुछ वीक पहले बोल दिया गया कि टीना और शालीन काफ़ी अच्छे लग रहे हैं तो चिपक करके बैठ गया। अब बोल दिया गया कि टीना यूज़ कर रही है तो भाई दूर दूर हो जाओ। और कुछ वीक पहले अर्चना की बड़ी तारीफें हो रही थी तो ये Shalin Bhanot अर्चना अर्चना की पीपड़ी बजा रहा था। अब सलमान खान ने अर्चना की धज्जियां उड़ा दी तो ये गटर माउथ है, ससुरी है, ऐसी है वैसी है। तो कैसे बाहर की बातें कंटेस्टेंट को इन्फ्लुएंस करती है, प्रभावित करती हैं, उसी आधार पर ये कंटेस्टेंट अच्छा जाते जाते गलत जाने लगते हैं। वहीं अंकित जैसे लोग जो कि कुछ नहीं कर रहे थे, वहीं Ankit Gupta जैसे लोग जो कि कोना पकड़ के सोते रहते थे, कुछ भी नहीं करते थे। खुद शेखर सुमन ने बोला था कि अंकित तो लापता है, खुद सलमान खान ने बोला था कि अंकित को और सुम्बुल को गार्जियन की जरूरत है। ऐसे लोग जो अपने बूते शो में टिक नहीं सकते, कैसे वो 10 वीक तक आ चुके हैं और कैसे कई सारे लोगों ने अंकित को एंटरटेनर ऑफ द वीक बना दिया है। वहीं shiv Thakare जो कि बेहतरीन तरीके से गेम को डिकोड करता है, गेम को खेलता है, शो की रिस्पेक्ट करता है और शो में एंटरटेनमेंट का तड़का भी लगाता है, साथ ही साथ वो लोगों के लिए खड़ा रहता है जब लोग परेशानी में रहते हैं या मुसीबत में रहते हैं। तो वो shiv Thakare जो कि गेम में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दे रहा है, उसको शेखर सुमन सिरे से साइडलाइन कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं और सही होने के बावजूद shiv Thakare को गलत बोल दिया जाता है। जबकि वो लोग जो कि डे वन से गलत जा रहे हैं या फिर कुछ भी नहीं कर रहे हैं, उन्हें शेखर सुमन खामखा की तवज्जो दिए जा रहा है। तो ये जो मैच है ये किस तरह से फिक्स होता है और कैसे मेकर्स बाहर से चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हैं कठपुतली की तरह, ये चीज़ आपको समझ में आ जानी चाहिए। इसके बावजूद अगर आप एक अंधी रेस में दौड़ रहे हैं और आपको लग रहा है कि आपके वोट जो होते हैं वो वहाँ पर चीज़ों को कंट्रोल करते हैं या फिर लोगों को विनर या फिर रनर अप बनाते हैं, तो इस गलतफहमी को अपने दिलो दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि अब तो काफ़ी सारे एक्स कंटेस्टेंट भी खुल करके बोलने लग गए कि आपके वोट से कुछ नहीं होने वाला है, होगा वही जो वहां पर शीतल ने रच रखा। तो ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जानी चाहिए कि कैसे सलमान, शेखर सुमन ये मिल करके पब्लिक के ऊपर एक नया ही बिग बॉस थोपना चाहते हैं, जो कि शायद हमें टीवी पर दिखाई नहीं दे रहा है। हम लोग जो बिग बॉस देख रहे हैं वहां पर अर्चना काफ़ी इरिटेटिंग है, जग्गा काफ़ी इरिटेटिंग है, Ankit Gupta कुंभकर्ण की तरह पड़ा रहता है, लेकिन शेखर सुमन को ये लोग बहुत इंटरटेनिंग लगते हैं। और shiv Thakare जो कि गेम में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दे रहा है, शिव को टोटली इग्नोर कर दिया जाता है। MC Stan जिसकी बाहर फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, इसलिए उसको यहाँ पर रखा गया है। एक टास्क हुई थी ना बीच में कि कौन किसको यूज़ कर रहा है, कौन यूज्ड हो रहा है, एंड जग्गा वगैरह ने कहा था कि shiv Thakare जो है वो MC Stan को यूज कर रहा है। इसी कड़ी में मैं एक बात कहना चाहूंगा कि शिव नहीं बल्कि बिग बॉस खुद MC Stan की पॉपुलैरिटी को यूज कर रहा है। MC Stan तो बार बार बोल चुका कि ए Bigg Boss please open the door, जैसे Bigg Boss वाला में श्रीसंत बोला करते थे ना, ए Bigg Boss please open the door, open the door, I want go home, ऐसे ही MC Stan बार बार बोल रहा है कि भैया मेरे को जाना है, मेरे को जाना है, लेकिन बिग बॉस उसको निकाल नहीं रहे क्योंकि बिग बॉस को टीआरपी चाहिए। हिप हॉप कम्युनिटी कहिए या फिर जो रैपर्स कम्युनिटी या, या फिर जो छपरा छपरी या जो निब्बा निब्बी है ना, उन लोगों से बिग बॉस को टीआरपी चाहिए। इसलिए लास्ट वीक तक ये लोग MC Stan को रखेंगे, फिर भले ही MC Stan का खुद का मन नहीं हो शो में रहने का। तो यही समझ जाइए कि MC Stan को कैसे ये लोग यूज कर रहे हैं। उसके बाद कंटेस्टेंट से बुलवा देते हैं कि कौन किसको यूज कर रहा है। बिग बॉस अगर वाकई में इतना ट्रस्ट और ट्रांसपेरेंसी की दुहाई देता है तो सबसे पहले उसको आकर के बोल देना चाहिए कि रियलिटी शो में कुछ भी रियल नहीं है। ये रियलिटी शो एक ऐसा मैच है जो कि बॉल फेंके जाने से पहले ही फिक्स हो रखा है, विनर पहले से डिसाइडेड है, कौन कितने वीक तक रहेगा ये भी डिसाइडेड है। Sajid Khan जैसा गर्दुल्ला जो कि शो में कुछ नहीं कर रहा है, नियम तोड़ रहा है, इसके बावजूद उसको हकाले जाने के बजाय घर में रखा गया है दामाद की तरह। तो आप समझ जाइए कि कैसे पब्लिक को भर भर के बेवकूफ़ बनाते हैं ये मेकर्स। उसके बावजूद अगर आपको लग रहा है कि आप तीन घंटे डिबेट करोगे बैठ करके या फिर वोट करोगे रात भर, आपके वोट से या फिर आपके डिबेट से कुछ बदलने वाला है, तो आपकी जो गलतफहमी का गुब्बारा है ना, इसको पहली फुर्सत में फोड़ डालिए। आप कितना भी कर लें, कितना भी कुछ ट्रेंड कर लें, मिलियंस में ट्रेंड कर लें, एंड ऑफ द डे आपको बाबाजी का ठुल्लू ही मिलने वाला है मेकर्स की तरफ से, जो कि shiv Thakare को भी मिलेगा। अब shiv Thakare के बारे में न्यूज आई कि उसको खतरों का खिलाड़ी ऑफर हुआ है। भाई हो भी सकता है कि उसने वो ऑफर ले भी लिया हो, बिकॉज उसको शोज करने हैं और वो यहाँ पर बोला भी है इससे टीना या शालीन से कि मेरे को आप लोगों की तरह टीवी पे काम करना है, बिकॉज Bigg Boss मराठी जीतने के बाद तो उसको बहुत ज़्यादा काम मिला नहीं। तो यहाँ पर शिव को भी पता है कि उसका यहाँ पर क्या रोल है और उसी रोल के अकॉर्डिंग चल रहा है, और जो ऑफर्स मिलेंगे कलर्स के शोज के, वो उन ऑफर्स को पहली फुर्सत में लपक लेगा, स्वीकार कर लेगा, बिकॉज उसको काम चाहिए। और शायद उसको भी पता है कि यहाँ हिंदी Bigg Boss में आना उसका सपना था, लेकिन ये शो जीतना क्या उसका सपना था? आई हैव माई डाउट्स. लेकिन अगर वो खतरों के खिलाड़ी में जाता है, क्योंकि वहां पर स्टंट ओरिएंटेड शो है, वहां पर भी एक स्क्रिप्ट चलती है, लेकिन अगर shiv Thakare वहां पर जाता है और अपना दम दिखाता है तो कहीं ना कहीं मेकर्स की जो स्क्रिप्ट है ना, उसको वो ताबड़तोड़ तरीके से एक्सपोज करके रख देगा कि shiv Thakare एक ऐसा बंदा है जो अपने बूते पूरा शो कंट्रोल कर सकता था, अपने बूते उसने अपना साम्राज्य बना लिया, मंडली बना ली, तो क्या वो बिग बॉस नहीं जीत सकता था? अवश्य जीत सकता है, लेकिन यहाँ पर कैसे बाहर से जो इनपुट आते हैं और बाहर से जो फीडबैक आते हैं और बाहर से एक अलग ही नैरेटिव चिपका दिया जाता है, तो ये चीज़ें हाईलाइट करना ही इस वीडियो का मेरा मकसद था। जैसे क्रिकेट में Match Fixing को आप अनएथिकल मानते हो, उसी तरह Bigg Boss में भी जो Match Fixing हो रही है इसको अनएथिकल मानना चाहिए, इसको अनएथिकल बोलना चाहिए। लेकिन नहीं, जब तक आपके फेवरेट के फेवर में वो चीज़ें जा रही हैं, आप इन अनएथिकल चीज़ों को भी सपोर्ट करोगे, जस्टिफाई करोगे। ऐसी ही अनएथिकल चीज़ें जब आपके ऊपर घूम फिर करके आ जाएंगी किसी जॉब के इंटरव्यू के दौरान या किसी बिजनेस डील के दौरान या आपके कॉलेज के एडमिशन के दौरान, जहां किसी कोटे वाले का या सिफारिश वाले का सिलेक्शन हो जाएगा, आप मेरिट वाले पीछे रह जाएंगे, तब आप खड़े हो जाएंगे बोलने की यार देश में बताओ सिस्टम करप्ट है, हमारे देश का कुछ नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। इन सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं आप भी तो जस्टिफाई, प्रमोट और सपोर्ट करते रहते हो ना, जस्ट because कि आपके फेवरेट को उसका फायदा मिल रहा है। आप ये चीज़ें करते हो, धरती गोल है, घूम फिर करके चीज़ें आपके ऊपर आ जाएंगी, तब उन चीज़ों को आप स्वीकार नहीं कर पाओगे। जैसे कि Archana Gautam, वो खुद तो बहुत कुछ बोल सकती है, लेकिन वही चीज़ें घूम फिर कर आ जाएं तो वो बर्दाश्त नहीं कर सकती है। या फिर जग्गा, जो खुद तो चिल्ला सकती है, बड़ी बड़ी दहाड़े मार सकती है, अंकित को चुप करा सकती है, लेकिन अंकित कुछ भी बोल दे, अंकित तूने ऐसा कैसे बोल दिया, वैसा कैसे बोल दिया, तो ये सारी चीज़ें हमको दिख रही हैं, आपको दिख रही हैं। अब ये अलग बात है कि आप देखना नहीं चाहते हैं। खैर, इन तमाम बातों के साथ मैं ये वीडियो खत्म कर देता हूं। आपको मेरी बातें कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और जितना हो सके ना इस वीडियो को उन तमाम हार्डकोर Bigg Boss फैंस के साथ शेयर करें जिन्हें लगता है कि उनके वोट्स इस शो में क्या होगा क्या नहीं होगा उसका फैसला करते हैं। आप लोग तो तीन वीक से वोट कर रहे हैं ना, क्या मिल रहा है आपको? हर वीकेंड पर Bigg Boss आके बोल देता है नो एलिमिनेशन, तो मतलब आपको तो बाबाजी का ठुल्लू दे रहे हैं ना ये लोग हैं। इतना सब देखकर भी अगर आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, आप वोटिंग ट्रेंड में बिलीव कर रहे हो, वोटिंग सिस्टम में बिलीव कर रहे हो, भाई साहब मल्टीपल वोटिंग वाला सिस्टम कौन सा होता है? आजकल अभी गुजरात में चुनाव चल रहे हैं, एक आदमी एक ही वोट डाल सकता है ना, लेकिन यहाँ Bigg Boss में वोट पर देखो आप मल्टीपल वोट्स डालते जाओ डालते जाओ और आपके सारे वोट डस्टबिन में चले जाते हैं, रिसाइकल बिन में चले जाते हैं। इतनी सी बात आपको समझ में नहीं आ रही कि कैसे मेकर्स उनके ठुल्ले पीआर आपको एक अंधी दौड़ में खड़ा कर रहे हैं और आप खुद वहां खड़े हो जाते हो। खैर, सबकी अपनी अपनी सोच होती है। वोट करने वालों को उनकी सोच मुबारक हो और मुझे मेरी सोच मुबारक हो, है कि नहीं? चलिए, आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.